साथियों, एक जुलाई 2024 से भारत में तीन बड़े नए कानून लागू हो गए। उसी में से सबसे महत्वपूर्ण कानून आप समझ लीजिए कि अब अगर प्यार में धोखा दिया, सीधी बात, यानी कि शादी का वादा तोड़ा आपने, तो आपको 10 साल की जेल होगी। BNS सेक्शन 69 क्या कहता है वो आप जान लीजिए, पहले मैं कानून की भाषा में, फिर आपको बहुत स्पष्ट से समझाऊंगा। देखिए साथियों, होता क्या है कि लड़का लड़की प्यार करते हैं एक दूसरे को, तो जब भी वे प्यार करते हैं तो वहाँ पे शादी को ही आगे रख के करते हैं कि भाई अभी भी प्यार कर रहा हूँ, आगे चल के शादी करूँगा, ठीक है। और लड़की भी इसीलिए बात करती है और बाद में जो दोनों जो है फिजिकल रिलेशन यानी कि सेक्स भी करते, ठीक है। कई बार जो होती है लड़के जो होते हैं वो शादी करने से इनकार कर देते, तो अब अगर इनकार किया तो आपको 10 साल की सजा होगी। कैसे वो आप जान लीजिए, ठीक है। जो कोई प्रवचनापूर्ण साधनों द्वारा किसी महिला को विवाह करने का वचन देगा, देखिए कोई भी लड़की अगर आप ये कह दोगे कि हम शादी नहीं करेंगे, ऐसे ही बात कर लो, तो वो करेगी नहीं, वो करेगी मुझे यूज़ कर रहा है, मैं शादी नहीं, मतलब तो करेगी नहीं बात। लड़के शादी के लिए कहते तभी लड़कियां बात करती हैं, ठीक है। तो इसमें क्या लिखा है, महिला को विवाह करने का आपने वचन दिया, उसे पूरा करने के किसी आशय के बिना उसके साथ मैथुन करता है, आप उसके साथ सेक्स करते हो, तो ऐसा सेक्स बलात्कार की श्रेणी में नहीं आता, ठीक है। लेकिन वह दोनों में से किसी भांति के कारावास, ठीक है, यहां पे देख सकते हैं, ऐसी अवधि के कारावास से दंडनीय होगा जो 10 वर्ष तक की हो सकती है और जुर्माने के लिए भी दायी होगा। स्पष्टीकरण क्या क्या है, मान लीजिए आपने जो है किसी महिला को कहा हम आपका प्रमोशन करवा देंगे, ठीक है, और प्रमोशन के नाम पे आप उसके साथ सेक्स कर रहे हो, ठीक है। दूसरा, मान लीजिए आप जो है आप उसे कोई भी झूठा वचन दे रहे हो कि मैं तेरे साथ शादी कर लूँगा भाई, ठीक है, और आप उसके साथ सेक्स किए जा रहे हो, ठीक है ना, तो आपको 10 साल की सज़ा हो जाएगी। एक चीज़ मैं साथियों महत्वपूर्ण इसमें और बताना चाहूँगा कि भाई लड़के अगर वचन तोड़ते हैं तो लड़कों के लिए 10 साल की सज़ा है। अगर लड़की ने कह दिया कि अब मैं शादी नहीं कर पाऊंगी तो क्या हो गया, ठीक है। अब देखिए लड़के क्या, जैसे मान लीजिए एक लड़का और लड़की प्यार कर रहे हैं, ठीक है, लड़का सेक्स भी कर रहा होगा, लड़का जो है कह रहा है कि हम शादी करेंगे, ठीक है, मान लीजिए उसके साथ सेक्स कर रहा है, तो अगर उसने शादी नहीं की तो लड़की चली जाएगी पुलिस के पास, वो कहेगी भाई इसने मेरे साथ सेक्स किया, कह रहा था शादी करेंगे, अब शादी नहीं कर रहा है, ठीक है, तो वो तो बेचारा फंस गया। लेकिन अगर लड़का राजी है कहीं मैटर में और लड़की राजी नहीं है तो इसमें क्या होगा, क्योंकि लड़की के पक्ष में कोई कानून है ही नहीं। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि भारत देश में अभी तक ऐसा कोई भी कानून नहीं है कि देखिए लड़के ने अगर लड़की का रेप किया तो वहाँ पे बहुत ज़बरदस्त सेक्शन है, उसे फांसी भी हो सकती है। लेकिन अगर किसी महिला ने अगर पुरुष का रेप कर दिया तो उस पर कोई भी, कोई भी मान लीजिए ऐसा कोई कानून ही नहीं लागू होता है, ठीक है ना। तो ये कहीं ना कहीं गलत मैं आपको बता दूं। दूसरी चीज़ मैं आपसे कहूँगा साथियों कि आप मुझे मान लीजिए कोई भी आप लीगल advice लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, कॉन्टैक्ट नंबर आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और आप हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर फॉलो करें, वहाँ पे इसी प्रकार की मैं पीडीएफ वगैरह डालता रहता हूँ, तो आपको जो भी नए नए रूल्स हैं, नए नए नियम जो हैं उनसे अपडेट होते रहेंगे, ठीक है ना साथियों।
तो ये जो है कहीं ना कहीं मैं मानता हूँ कि भाई अगर लड़कों के लिए कानून है तो कहीं ना कहीं लड़कियों के लिए भी कानून होना चाहिए। अब क्या है, मान लीजिए किसी ने कह दिया कि मैं शादी नहीं करूँगा, ठीक है, लड़की ने कहा नहीं नहीं करोगे शादी तो कोई दिक्कत नहीं, अभी मुझसे बात करो, आप बात कर रहे हो, ठीक है, और बात करते करते आगे बात बढ़ेगी, तब आप रिलेशनशिप में आओगे, आप भाई सेक्स भी करोगे उसके साथ, ठीक है। अब आपने तो कहा था कि भाई मैं शादी नहीं करूँगा, ठीक है, लेकिन उस लड़की ने कहा ठीक है, लेकिन अब आप कह रहे हो कि मैं शादी नहीं करूँगा, आप पहले ही कह चुके थे, अब आप शादी दूसरी जगह कर रहे हो, तो लड़की हो सकता थाने चली जाए आपकी एफआईआर दर्ज कराने कि सर इसने जो है मेरे साथ सेक्स किया, कह रहा था शादी करेंगे, अब ये दूसरी जगह शादी कर रहा है, तो आप तो आफत में पड़ गए, ठीक है, आपके ऊपर तो केस हो जाएगा, ठीक है। दूसरी बात, अगर मान लीजिए कोई ये कहता है कि किसी महिला से कि मैं आपको नौकरी दिला दूंगा, ठीक है, और उसके साथ सेक्स करता है, तो ये भी गलत है, फिर भी 10 साल की सज़ा होगी। कोई प्रमोशन का झांसा दिलाता है, यानी कि कोई भी आप झूठा वचन दे रहे हैं उसे, ठीक है, और उसके साथ सेक्स कर रहे हैं, तो आपको वहाँ पे 10 साल की सज़ा हो जाएगी, ठीक है। हाँ, लेकिन साथियों अगर मान लीजिए लड़की ने आपसे कहा कि हाँ मैं शादी करूँगी, ठीक है, उसने भी रिलेशनशिप में आई वो, और फिर वो कह रही है अब मैं नहीं करूँगी, ठीक है, उसे अच्छा घर मिल गया, तो उसके लिए कोई भी कानून नहीं है। तो कहीं ना कहीं ये गलत, मैं मानता हूँ गलत है, ठीक है। आपने देखा होगा कि भाई स्त्रियों के लिए महिला आयोग बना दिया, कहीं कुछ बना दिया, पुरुष अगर परेशान हो तो उनके लिए क्या है, वो बेचारे कहाँ जाए। तो कम से कम कुछ एक आयोग वगैरह कुछ तो इनके लिए होना चाहिए जहाँ पुरुष भी अपनी शिकायत रख सकें साथियों।